दुनिया भर के देशों में कोरोना वायरस का कहर अभी कम हुआ नहीं है कि चाइना में एक और वायरस पैदा हो रहा है। इसका नाम है Hantavirus. Hantavirus दोस्तों यूनान शहर से आ रहा है। जिस तरीके से वुहान सिटी से कोरोना वायरस ने उपज लिया था, उसी तरह से Hantavirus आ रहा है यूनान शहर से। आइए इस वीडियो में आप सभी को उस शख्स के बारे में बताता हूं जिसको पॉजिटिव पाया गया Hantavirus में और कुछ ही घंटों के अंदर उसकी मौत हो गई। आप सभी बिल्कुल भी घबराइएगा नहीं इस नए वायरस से। वीडियो के अंत में आप सभी को एक संतोषजनक भी खबर दूंगा जो कि आपको सुकून देगा।
और हाँ दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले जरा इस वीडियो को लाइक करें और हमारी मेहनत को सफल करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन भी दबा लें ताकि आप आने वाली वीडियोस के भी लुत्फ उठाते रहें।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। प्रयागराज से मैं Praveen Mahuliyaar करता हूं आप सभी का स्वागत इस नए वीडियो में। मैं न्यूज़ खोज रहा था कि कोरोना वायरस के ऊपर आप सभी को अपडेट करूं, तो देखता हूं Hantavirus नाम का एक नया वायरस उपज ले रहा है चाइना में। यूनान शहर में दोस्तों इसका एपिक सेंटर है और बताया जा रहा है एक शख्स पॉजिटिव भी पाया गया इस वायरस में, और वो शख्स वापस लौट रहा था अपने प्रोविंस बस में और दोस्तों उसी दौरान उसकी मौत हो गई। एक दिन पहले वो डॉक्टर्स के यहाँ गया था, एक दिन पहले मतलब चार पाँच घंटे पहले, क्योंकि रात का समय था। तो दोस्तों वहां पर Hantavirus में उसको पाया गया पॉजिटिव। और आप सभी को बता दूं कि ये जो Hantavirus है ये घातक वायरस है, इसमें मौत भी होती है लोगों की। फिलहाल की खबरें ऐसी आ रही है। उस शख्स की दोस्तों वहीं मौत हो गई और बाकी सारे बस में लोग थे, बत्तीस लोग थे, वो अब अपना टेस्ट दे के आ रहे हैं। अभी उनकी रिपोर्ट सामने नहीं आई है। As per the website of Centre for Disease Control and Prevention, ये Hantavirus रॉडेंट से फैलता है। रॉडेंट मतलब कि चूहे, छुछुंदर, खरगोश ऐसे जीव। दोस्तों इनके मल, मूत्र या फिर लार से ये वायरस फैलता है। अगर इनकी डेड बॉडी भी कहीं पड़ी है तो उससे भी ये वायरस फैलता है। अगर आप उसको छूते हैं और फिर अपने सेंस ऑर्गन पे टच करते हैं जैसे मुंह, आँख, कान, तो दोस्तों ये वायरस आपके शरीर के अंदर चला जाता है। संतोषजनक बात यह है कि ये वायरस एक इंसान से दूसरे इंसान में ट्रांसफ़र नहीं होता है, कॉन्टेजियस नहीं है, इसलिए आप सभी ज़्यादा परेशान न होइएगा। वहाँ पर अभी एक ही केस आया है चाइना में, लेकिन हाँ कोरोना वायरस में भी शुरू में एक ही केस आया था, धीरे धीरे बढ़ गया था, इसलिए हम इस पर आंख नहीं मूंद सकेंगे। मुझे उम्मीद है चाइना का प्रशासन इस पर ज़रूर सख्त कार्रवाई लेगा। आप सभी फिलहाल के लिए कोरोना वायरस के लिए ही चिंतित रहिए, घरों में रहिए, बाहर न निकलिए। अभी हमारे लिए बड़ी विपदा वही है। दोस्तों इस वीडियो को प्लीज़ अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए, क्योंकि मुझे उम्मीद है जल्द ही अपने इंडिया के सोशल मीडिया नेटवर्क्स पे Hantavirus के बारे में अजीब अजीब धारणाएं लोगों के सामने आएंगी। तो दोस्तों उन सब फेक न्यूज़ से बचने के लिए आप इस वीडियो को प्लीज़ शेयर कर दीजिए। अभी के लिए दीजिए मुझको इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।